नमस्कार मेरे किसान भाईयो राम राम जी भाईयो आज की जो हमारी वीडियो है देखो आप न्यूहा लेंड 65-10 65HP का टेक्टर चलता हुआ 4x4 दिखा रहे हैं आपको 2MB पलाव पर भाईयो चैनल को कर लिए और सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बता दियो वीडियो कैसी लगी आपको तो देखो भाईयो न्यूहा लेंड 65-10 के रुधन उठते हुए किस तरीके से रुधन उठा रहा है ये भाईयो मेरे हिसाब से जो इसके पिछे 2MB पलाव है ये छोटा है कम से कम इसके पिछे 3MB पलाव तो होना चाहिए था भाईयो बहुत ही ते चला रहे हैं हमारे किसान भाईयो मैं फिर वही बात दोहरा दोहरा हूंगा कि ये सिरफ इसलिए चलाया जाता है पलाव इन जमीनों में ज्यादा कैडी होने के कारण इसमें पुराड बहुत ज़्यादा है और अगर पुराड को ये इस तरीके से पल्टा नहीं देंगे तो ये ना तो पुराड इसमें गड़ेगा और ना आगे जहों की भुवाई होगी तो भाईयो बताजे अगरो टेक्टर कैसा लगा आपको और ये देखो अब पीछे के क्या हालात हैं अगरो अगरो बहुत ही कहर वाली अवाज है तक्टर की अगरो तबने गा कही नाम नहीं तक्टर का बिलकुल नहीं अगरो बहुत है झाल झाल पुरार भी बहुत ही कट्टा हो जाता है पंखो में तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत होने बाद भाई हो आपका झाल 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 झाल